सौकत है आप सभी का थुलूंग निर्शरी में, आज हम जिस प्लांट में काम करने वाले हैं, वो बरबर के गुच्छों में फ्रारिंग करता है, और इस प्लांट का नाम है एकजोरा, जर्फ वराइटी, मेरे पास तीन कलर है, रेड, येलो और पिंक, पर आपको निर्शरी म में इसकी और भी वराइटी मिल जाएगी, छे साथ कलर में मिल जाएगा, और ये पर्मन प्लांट है, जिसे एक बार ख़िद के अपने लिखा दिया, तो ये चलता रहेगा, अब हम टापिक में आते हैं कि इस प्लांट का करना क्या है, जो प्लांच दंबल भी हो रही है, उ जैसे कि आपको दिक्रागा हुआ, क्योंकि इस प्लांच की करन हमारा प्लांट शेप में नहीं है, और उस प्लांच पे फ्लावर भी नहीं खेल रहे है, जैसे यहां पे खेल रहे हैं, और मैं यह चाहता हूँ कि मेरी जित्ती भी प्लांट की ब्रांच हो वो एक ही साइज क हो, सभी प्लांट की उसी हाइट में फ्लारिंग हो, और कौन चाहिए कि उसकी प्लांट की ब्रांच उपर निचे हो, और दिखने में ही वो अच्छा नहीं लगएगा, तो अब काम सुरू करते हैं, इसकी मैंने ब्रांच काड़ दी है, जो ज्यादा लंबी थी, और नए श प्लांच भूल तो नहीं गए, अब आती है दूसरे प्लांट की बारी, और इसकी प्लांच बहुत लंबीर भी है, इसको भी उसी लेवल में हम काड़ देंगे, उसी लेवल में जो हमने पहले प्लांट की काड़ी है, उसी लेवल लेके चलना है, नहीं तो पहले प्लांट म लंबा हो जाएगा और दूसरे में हम छोटा कर देंगे बस इसी बात का ध्यान देना है जोगो दूनों प्रांट पराबर हो पस हमें एक बार घ्रत के लाना है और इसकी कटिंग से ही हम और प्रांट पराण लेते हैं साथ ही यह बहुत लो मेंटेनिस का होता है और साथ है बड़ा हडी होता है फ्रांट मैंने और कोई बिमारी तसमें देख री पर इसमें मिली भ correct का डर होता है जो हमारे प्लांट के नई बांच में आ जाते हैं फिर वहीं से ही प्लांट कराप होना सुरू होता है तो टाइम टाइम बे इसमें गीट नरश्रक का उपयोग करना पड़ता है पर मैंने इस प्लांट में नहीं है अभी और बात करें मीडिया की तो इसमें मिलाया मैंने अपने खेत की मिट्डी वो भी 60% 20% मिलाया उसमें मैंने गोबर की खात वो भी अच्छी सड़ी हुई साथ में बॉर्ण मील 10% इसके साथ में SSP सुपर फासबेट 10% मैंने अपना मीडिया तियार किया है मीडिया एकदम भुर्पुर्डी और हल्डकी बनी है और इसके बात यहां दोप नहीं आती और इसे पूरे दिन की दोप भी नहीं चाही होता अगर हम इसे पूरे दिन की दूप दे तो इसके पत्ते चलने लग जाते हैं और साथ में फ्लावर भी और है मेरे पिंक कलर का एकजुरा का प्रांट इसकी फ्लावरिंग अभी ही कतम हुई है और ये है आपके राइट साइट में मेरे यलो एकजुरा प्रांट उमीद करता हूँ कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगा आप सभी को दिल से धन्यवाद